अस्सलाम वालेकुम। चलिए आज के इस वीडियो में हम लोग समझ लेते हैं आप लोगों के उर्दू बुक का चैप्टर नंबर 7, जो एक क्या है, मजमून है, ए से निबंध, ठीक है। इस चैप्टर का नाम है Reya, ठीक है, चैप्टर नंबर 7 है। एक तरह का ये मजमून है और ये जो Reya नाम का चैप्टर है ना, इसमें इंसान की रियलिटी को बता दिया गया है। वैसे हम लोग समझेंगे इस चैप्टर के राइटर यानी कि मुसन्निफ़ हैं Sarsayyad Ahmad Khan, और सबसे पहले इनके बारे में हम लोग जान लेते हैं। देखिए, Sarsayyad Ahmad Khan को आप लोगों को जानना चाहिए क्योंकि इन्हीं के वजह से ना हम लोग उर्दू बोलना और पढ़ना लिखना सीखे, ठीक है। तो इनकी उर्दू में बहुत ज़्यादा मेन रोल है, ठीक है, उर्दू पढ़ाने और सिखाने में, ठीक है। इन्होंने ही अलीगढ़ मुस्लिम यूनिवर्सिटी खोला था और इसी वजह से उर्दू का क्या हुआ, मतलब पढ़ाई लिखाई स्टार्ट हुई, ठीक है। इनकी जो पैदाइश हुई थी दिल्ली में 1817 ईस्वी में हुई थी, ठीक है। और इनकी जो तालीम तरबियत वालिदा अज़ीज़ुन निसाए बेगम के ज़ेर साया में हुई, यानी कि इनका जो तालीम तरबियत जितनी भी एजुकेशन थी वो कौन दी, वालिदा इनकी अज़ीज़ुन निसाए बेगम, यानी कि इनकी माँ ने। इनकी माँ का नाम क्या था, अज़ीज़ुन निसाए बेगम, निसा बेगम, ठीक है। और बाकी सा मतलब जो रूट एजुकेशन होता है ना, जो अपनी माँ दे सकती है तालीम व तरबियत, वो इनकी माँ ने दी और बाकी सारी तालीम एजुकेशन उन्होंने कॉलेज में तो ली होगी, स्कूल में जाकर, ठीक है। आगे देखिए, 1862 ईस्वी में साइंटिफिक सोसाइटी भी इन्होंने बनाई थी। कब? अठारह सौ बासठ ईस्वी में। तहज़ीब अल अखलाक नाम से एक रिसाला खोला जिसमें समाजी, तहज़ीबी और अदबी मज़ामीन शाये हुए, ठीक है। मतलब तहज़ीब अल अखलाक नाम से एक रिसाला, रिसाला मतलब समझते हैं ये मैगज़ीन, मैगज़ीन खोला और जिसमें समाजी, तहज़ीबी, अदबी तीनों तरह के मज़ामीन थे, ऐसे थे, ठीक है। आगे देखिए, 1877 ईस्वी में सर का इन्हें खिताब मिला, सर सैयद अहमद खां, ठीक है। तसानीफ़, इनकी जो तसानीफ़ है यानी कि ऑथरशिप है, ऑथर है, वो है, पहला है आसारिल सनादीद और दूसरा है असबाब बगावत हिंद, ठीक है। इसको याद रखिएगा, इनकी तसानीफ़ है। आगे देखिए, अलीगढ़ में एक school Mohammedan Anglo Oriental College इन्होंने 1878 ईस्वी में खोला था। कब? अलीगढ़ में 1878 ईस्वी में कौन सा स्कूल का नाम क्या था? Mohammedan Mohammedan Anglo Oriental College, ठीक है। लेकिन ये जो नाम है स्कूल का, ये आगे जाकर चेंज हो गया, क्या नाम रख दिया गया? अलीगढ़ मुस्लिम यूनिवर्सिटी। और इसी यूनिवर्सिटी की मैं बात कर रही हूँ, ये बहुत ज़्यादा फेमस है, जो कि क्या है, अलीगढ़ में है, ठीक है। इनका जो इंतकाल हुआ सर सैयद अहमद खां का, वो अठारह सौ अंठानवे ईस्वी में हुआ और अलीगढ़ मुस्लिम यूनिवर्सिटी में ही वो क्या हो गए, दफन हो गए, मतलब उनको दफनाया गया, ठीक है। ये हो गया सर सैयद अहमद खां के बारे में कुछ डिटेल्स, जिससे आपको क्वेश्चन पूछ सकता है एग्जाम में, ठीक है।
अब बात करते हैं Reya मजमून के बारे में जो ऐसे है। Sarsayyad Ahmad Khan ने इस Reya नाम का जो चैप्टर इसमें इंसान की रियलिटी को पेश कर दिया है। देखिए Reya का मतलब क्या होता है? Reya का मतलब होता है ढोंग, दिखावा। इंसान जैसा होता है वो अपने आप को ऐसा नहीं दिखाता है, वो रियलिटी में कुछ और ही होता है और अपने आप को दिखाता कुछ और ही है। कुछ इंसान ऐसे होते हैं जो रियलिटी में तो बहुत अच्छे होते हैं लेकिन अपने आप को जताते नहीं हैं, दिखाते नहीं हैं। और कुछ तो इंसान ऐसे भी होते हैं जो रियलिटी में सबसे बड़ा बेईमान, बेवकूफ़, ख़तरनाक टाइप के होते हैं, लेकिन वही सबसे ज़्यादा ईमानदारी की बात करते हैं। ऐसे नहीं करना चाहिए, ये नहीं करना चाहिए, वो नहीं करना चाहिए, वही सबसे ज़्यादा ईमानदारी की बात करेंगे, ठीक है। और इन दोनों के अलावा, इन दोनों लोग इंसानों के अलावा, लोगों के अलावा कुछ ऐसे भी इंसान होते हैं जो इन दोनों से बहुत ही ज़्यादा ख़तरनाक होते हैं, मतलब वही सबसे ज़्यादा डेंजर टाइप के होते हैं। वो इंसान ऐसे होते हैं जो कोई भी गलत काम करते हैं और उनको बोला जाता है ना कि ये गलत काम है, तुमने ये गलत काम किया, ये गलत बात कर रहे हो, तो वो मानते भी नहीं हैं, मतलब उन्हें एहसास भी नहीं होता है कि हाँ मैं गलती किया हूँ, ठीक है। तो इस तरह के भी इंसान और इसी तरह के इंसान जो होते हैं ना बहुत डेंजर और ख़तरनाक टाइप के होते हैं, ठीक है। तो इस तरह के इंसान से आप लोग बच कर रहिएगा, ठीक है। और इसी चैप्टर में, Reya नाम के चैप्टर में ही बताया गया है कि हज़रत दाऊद रज़ी अल्लाह ताला अन्हु जो हमारे नबी थे, उन्होंने अल्लाह ताला से कहा था कि ए अल्लाह ताला, तू मेरे अन-, मुझे इतनी ताकत दे कि मैं अपने दिल पर इख्तियार रख सकूं। मेरे दिल का हाल कौन जानता है, सिर्फ तू ही जानता है, और क्या सही है क्या गलत है तुम तू ही जानता है। मेरे अंदर जो भी ऐब है, यानी कि जो भी ख़राबी है, जो भी बुराई है, उसके उसको तू क्या कर दे, मिटा दे। लेकिन बात आती है कि किसी इंसान को कैसे मालूम चलेगा कि मैं जो काम कर रहा हूँ वो अच्छा है कि बुरा है। अच्छा बुरा फ़र्क करना कैसे मालूम चलेगा कि ये अच्छा काम है, ये बुरा काम है। तो देखिए इसके लिए हमारे नबी हैं हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम, हमें अपने नबी पर नाज़ है। उनका एक ज़िंदगी नमूना है जिसे देखकर हम ज़िंदगी को जी सकते हैं। उन्होंने ही बताया कि ज़िंदगी को कैसे जिया जाता है, कैसे किसी से बात की जाती है, हम लोग रोज़मर्रा का ज़िंदगी कैसे जिए। आखिर अल्लाह ताला का जो पैगाम आता था वो हमारे नबी के पास आता था और हमारे नबी हमें उन चीज़ों को बताते थे, और जो बताते थे हदीस कुरान पाक में सारी चीज़ें लिखी गई हैं। तो वो चीज़ें कैसी रहनी चाहिए, वो सारी चीज़ें अगर हम लोग पढ़ लें हदीस से, कुरान पाक से, तो हम अपनी ज़िंदगी में उन चीज़ों को ला सकते हैं और फॉलो कर कर कुरान पाक और हदीस का फॉलो कर कर और हमारे नबी को फॉलो कर कर हम अपने जो भी ज़िंदगी रोज़मर्रा की ज़िंदगी है उसमें अपनी बुराइयों को कम कर सकते हैं और ये फ़र्क कर सकते हैं कि कौन चीज़ बुरी है और कौन सा काम बुरा है या फिर कौन सा काम अच्छा है, ठीक है। अच्छे और बुरे में फ़र्क करना मालूम चल जाएगा क्या चीज़ हदीस और कुरान पाक को पढ़कर और हमारे नबी को फॉलो कर कर, ठीक है। इसी आप लोगों के बुक में ना हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम फरमाए हैं, आप लोगों को देखिए इसी में दे भी दिया है।
एक मिनट, हाँ यहाँ से देखिए, इसमें हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने फरमाया है कि बशरुम मिसलुकुम यूही इला इन्नमा इलाहुकुम इला वाहिद। इसमें हमारे रसूल कह रहे हैं कि मैं भी तो एक तरह का इंसान हूँ, वो बोल रहे हैं कि मैं भी तो एक तरह का इंसान हूँ। और भले ही हम लोगों को मालूम है कि हमारे रसूल इंसान के अलावा और कुछ भी थे, मतलब नबी पैगंबर थे जो हम अल्लाह ताला का पैगाम हमारे तक पहुंचाते थे। तो इस लाइन में उन्होंने कहने की कोशिश की है, बताने की कोशिश की है कि मैं भी एक तरह का इंसान हूँ और इंसान का नकल इंसान क्यों नहीं कर सकता। तो मतलब इसका मतलब ये हुआ कि हमारे नबी भी क्या थे, एक तरह का इंसान थे, तो हम लोग क्या कर सकते हैं, उनकी नकल कर सकते हैं, उन्होंने जो बताया है उन बातों को फॉलो कर कर हम अपनी ज़िंदगी बेहतर कर सकते हैं और अच्छे बुरे में फ़र्क कर सकते हैं। ये सारी चीज़ें बताई थी। और इस किताब में और भी लिखा है कुछ, देखिए इसमें बहुत लंबा ये मजमून है, तवील मजमून है ना, तो बहुत सारी चीज़ें लिखी हैं। और इस चैप्टर में ये भी बताया गया है कि आप लोगों को अगर जानना है कि आपके अंदर कौन सी कमियां हैं, खामियां हैं, कौन सी बुराइयां हैं, तो आप अपने दुश्मनों से बात कीजिए। आपके दुश्मन जो है ना वो आपकी कमियों को बहुत अच्छे तरीके से चुन चुन कर रखे होते हैं, उनको मालूम होता है कि आपके अंदर कौन सी कमी है, बुराई है, ठीक है, उसको पहचान कर आप अपनी उन कमियों को दूर कर सकते हैं। लेकिन आजकल को के दुश्मन को देखा जाता है कि उस तरह के दुश्मन है ही नहीं। आजकल के दुश्मन बहुत अजीब व गरीब हो गए, इंटेलिजेंट टाइप के हो गए, चालाक। अब वो अपने दुश्मन की कमियों को बताते ही नहीं हैं, भले ही जानते हैं कि हाँ ये ये कमी है, लेकिन बताते नहीं हैं। इसलिए नहीं बताते हैं, वो आगे चला जाएगा अपनी कमियों को ठीक कर कर। जैसे कि मान लीजिए मैं हूँ, मेरा कोई दुश्मन है, ठीक है, तो मेरे में जो कमी है वो जानता है, लेकिन वो मुझको बताएगा नहीं। क्यों? वो चालाक है, वो जानता है कि अगर मैं बता दूंगा तो ये अपनी कमियों को ठीक कर लेगी, फिर ये आगे बढ़ जाएगी, सक्सेस हो जाएगी। इस तरह की कुछ होता है, आ, मतलब इस बुक में लिखा गया है, ठीक है, मतलब ये बताया गया इस बुक में कि अगर आप लोगों को अपनी कमियों को जानना है तो अपने दुश्मनों से क्या कीजिए, रूबरू होइए और उनसे बात कीजिए, ठीक है, इस तरह का है। और इसी Reya नाम के चैप्टर में एक और हमारे नबी की बात की गई है, हज़रत अबू बकर रज़ी अल्लाह ताला अन्हु का। उन्होंने बताया है कि जो इंसान हमारी तारीफ़ करता है ना, दिल करता है कि मैं उस पर मिट्टी फेंक दूँ, ठीक है। और अभी का ज़माना देखिए, अभी का ज़माना ऐसा है कि कोई इंसान किसी की तारीफ़ करेगा ना तो वो बहुत ज़्यादा खुश होगा, वाह मेरा तारीफ़ हो रहा है, मिट्टी नहीं फेंकेगा, बहुत ज़्यादा खुश होगा। और अगर वही इंसान उसकी बुराई करने लग जाए ना तो अब मिट्टी वो फेंक देगा उसके मुंह पर कि मेरा बुराई कर रहा है। मतलब अभी के ज़माने में और पहले के ज़माने में बहुत बड़ा का डिफरेंस दे दिया गया है यहाँ पर। पहले के ज़माने में तारीफ़ करने पर मुंह पर मिट्टी फेंका जाता था, अभी कोई इंसान बुराई करेगा ना तो उस पर मिट्टी फेंक दिया जाएगा। बहुत बड़ा डिफरेंस दिखाया गया है, ठीक है।
और उसके साथ साथ अगर आप लोगों की कोई तारीफ़ कर रहा है ना, तो आप सोचिए पहले कि मैं उस तारीफ़ के काबिल हूँ कि नहीं हूँ, तब आप संतुष्ट हो सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है। लेकिन मान लीजिए आप कोई शेर पढ़ रहे हैं, कोई आपका तारीफ़ कर दिया कि वाह आप तो मिर्ज़ा गालिब की तरह शेर पढ़ रहे हैं, तो पहले आप जांचिए कि आप उस तरह शेर पढ़ रहे हैं कि नहीं, कि आपको वो क्या कर रहा है, बेवकूफ़ बना रहा है, ठीक है। तो इस तरह का आप अपने पास नॉलेज रखिए हर चीज़ का, ठीक है। इसके साथ साथ इस चैप्टर में ये भी बताया गया है कि आप जो काम कर रहे हैं वो इस तरह ना सोच कर करें कि मैं बहुत अच्छा कर सकता हूँ। मान लीजिए मैं ही कोई काम कर रही हूँ और मैं ये सोच ली हूँ कि नहीं मैं ही ये अच्छा काम कर सकती हूँ और कोई बताना नहीं, कोई कोई राय नहीं देगा, ठीक है, मैं अपने मन से ही करूँगी, ठीक है। तो ऐसा नहीं करना चाहिए। आप कोई काम कर रहे हैं, अगर कोई राय दे रहा है तो आप आराम से राय लीजिए, कोई आप मांग भी सकते हैं, लोगों की राय ले भी सकते हैं कि हाँ मुझे इस पर क्या करनी चाहिए, किस तरह ये चीज़ बनाऊँ या फिर किस तरह ये मैं काम को करूँ, ठीक है। लोगों का राय भी बहुत ज़्यादा ज़रूरी होता है, क्योंकि मैं हम लोग अपने नज़रिए से देखते हैं और बाकी सभी लोग अपने अपने नज़रिए से देखते हैं, तो क्या पता उन लोगों उन लोगों के नज़रिए में कुछ खामियाँ और गलतियाँ उस काम में दिखे, तो वो वो लोग बेहतर जानते हैं और वो आप लोगों को अच्छा ही राय देंगे, ठीक है। और ऐसे राय लेने से बहुत ही फ़ायदा होता है, क्योंकि जो आप नहीं देख पाते हैं वो लोग आप जो आपके आसपास लोग हैं, ठीक है, वो आप लोगों को बता देंगे, उनको कमी दिखाई दे देगी उस चीज़ में, ठीक है। तो लोगों से राय लेनी चाहिए, लेकिन हाँ एक और बात, अच्छे लोगों से राय लेनी चाहिए, क्योंकि अच्छे लोग अच्छा ही राय देंगे और बुरा लोगों से तो हमेशा आप लोगों को बुरा राय ही मिलेगा, तो उन लोगों से दूरी बना कर रखिएगा बुरे लोगों से, ठीक है। और इस चैप्टर में ये भी बताया गया है कि जो अक्लमंद लोग होते हैं ना, जिनके पास अक्ल होती है, बहुत ज़्यादा तेज़ तरह टाइप के होते हैं, वो उनके अंदर डर होता है। किस चीज़ का डर होता है कि उनके अंदर तो कोई बुराई तो नहीं है ना, या फिर हर चीज़ से मतलब उनको डर लगता है, जो अक्लमंद टाइप के होते हैं। और जो अकड़ू, बेवकूफ़, इडियट टाइप के होते हैं ना, ख़तरनाक टाइप के, उन वो तो हमेशा अकड़ ही दिखाते हैं कि यार मेरे से अच्छा कोई और ही नहीं है, कोई किसी का मैं क्यों राय लूँगा, मैं किसी का क्यों बात मानूंगा, वो उनके अंदर हमेशा अकड़ ही रहती है, पता नहीं किस टाइप का, ठीक है। तो ये इसमें फ़र्क बताया गया है अक्लमंद और क्या बेवकूफ़ लोगों के बीच में, ठीक है, इन दोनों के बीच क्या फ़र्क बताया गया है इस चैप्टर में, ठीक है। और बहुत ही अच्छे तरीके से सर सैयद अहमद खान ने इस चैप्टर में इंसान की असलियत बताने की कोशिश की गई है। अब चलिए इसके क्वेश्चन आंसर को देख लेते हैं। सबसे पहला है मुख्तसर तरीन सवालात, हमेशा की तरह अति लघु उत्तरीय सबसे पहले है। पहला क्वेश्चन है सर सैयद की पैदाइश कब हुई? तो सर सैयद अहमद खान अहमद खां की पैदाइश अठारह सौ सत्रह ईस्वी में हुई, ठीक है। सर सैयद के वालिदा का नाम क्या था, यानी कि उनकी माता का नाम अज़ीज़ुन्निसा बेगम था, ठीक है। तीसरा सवाल है सर सैयद की वफ़ात कब हुई? तो सर सैयद की वफ़ात यानी कि इंतकाल अठारह सौ अंठानवे ईस्वी में हुआ, ठीक है। चार नंबर सवाल, सर सैयद का कौन सा मजमून आपके निसाब में शामिल है, यानी कि सर सैयद अहमद खां का कौन सा ऐसे मजमून आपके इस बुक में है? तो यही है आप लोगों की Reya जो अभी आप लोग पढ़े, ठीक है।
अगला, अब आगे है मुख्तसर सवालात। देखिए मुख्तसर यानी कि लघु उत्तरीय। सबसे पहला सवाल है सर सैयद की ज़िंदगी के बारे में पांच जुमले लिखना है, वो आप लोग खुद लिख सकते हैं, हर चीज़ मैं बता दी हूँ, अब आप लोगों को लिखना है, ठीक है। सर सैयद की ज़िंदगी के बारे में पांच जुमले, मतलब सर सैयद कब पैदा हुए, उनकी कहाँ पैदाइश हुई, उनकी तालीम तरबियत, ये सारी चीज़ें आप लोगों को पांच ही जुमले में लिखना है। दूसरा सवाल है दर्ज ज़ैल अल्फाजों को जुमले में इस तरह इस्तेमाल कीजिए कि जिन्स ज़ाहिर हो जाए। ये उर्दू ग्रामर का टॉपिक है, ठीक है। उर्दू ग्रामर मैं ऑलरेडी पढ़ा चुकी हूँ, इसी चैनल के प्लेलिस्ट में है। जिन्स ज़ाहिर करना बताई हूँ, मतलब मुज़क्कर मुअन्नस बताई हूँ कि मुज़क्कर और मुअन्नस किसे कहते हैं, ठीक है। तो वहाँ पर उर्दू ग्रामर के प्लेलिस्ट में आप लोग जाकर समझ लीजिएगा। वैसे देखिए इसमें सबसे पहला जो लफ्ज़ दिया है वो है मोती। मोती को बताना है कि मुज़क्कर है कि मुअन्नस है, यानी कि स्त्रीलिंग है कि पुल्लिंग है, ठीक है। तो मोती, मोती चमकीला होता है, तो मोती क्या है, मुज़क्कर है, यानी कि पुल्लिंग है, ठीक है। आगे दिया है किताब, ये मेरी किताब है, ठीक है, तो किताब मुअन्नस है, ये तो ठीक है, बुक, ठीक है, मेरी किताब है, जुमले में इस्तेमाल करना है सेंटेंस में, तो ये क्या हो गया, मुअन्नस स्त्रीलिंग हो गया। वक्त, वक्त क्या है, टाइम, समय, मुज़क्कर है कि मुअन्नस है, बताइए तो ज़रा। मेरे काम का वक्त हो गया, समय हो गया, तो वक्त क्या है, मुज़क्कर है, पुल्लिंग है। आगे बात करते हैं नाम। नाम को तो आप लोग जानते ही होंगे, ये भी मुज़क्कर ही है। तुम्हारा नाम क्या है, मुज़क्कर, ठीक है। आगे है कलम, यानी कि पेन। पेन क्या है, कलम, मुज़क्कर है कि मुअन्नस है। तो देखिए कलम का होता है ये मेरी कलम है, ये मेरा कलम है, दोनों सेंटेंस बनता है। तो ज़्यादातर देखा गया है कि जो कलम होता है ना वो मुअन्नस ही होता है, ये मेरी कलम है, मेरी कलम वापस करो, यानी कि स्त्रीलिंग ही होता है। लेकिन कभी-कभी क्या होता है, कलम बोल दिया जाता है कि ये मेरा कलम है, लेकिन आप लोग मुअन्नस ही लगाइएगा कि ये मेरी कलम है, ठीक है। तीसरा सवाल है Majmun के बारे में पांच जुमले लिखना है। Majmun kya hai, ऐसे निबंध क्या है, यही आप लोगों को बताना है, उर्दू में लिख देना है, ठीक है। पाँच पाँच छः जुमले में लिख दीजिएगा। मैं आप लोगों को तो बता ही दी हूँ, एक टॉपिक पर उसके बारे में लिखना, उसकी तारीफ़ बयान करना क्या कहलाता है मजमून। जैसे कि आप लोग गाय भैंस पर लिखा करते थे ना निबंध, ऐसे वही बात है। तो Majmun kya hai, ऐसे क्या है, यही बताना है। आगे देखिए तवील सवालात है, यानी कि दीर्घ उत्तरीय प्रश्न। पहला सवाल है सर सैयद की अदबी खिदमात पर एक मजमून लिखिए, यानी कि जो Sarsayyad Ahmad Khan हैं ये इनकी अदबी खिदमात, यानी कि जो अदब को लेकर इन्होंने खिदमत की है लोगों की, उसके बारे में लिखना है। सबसे पहले तो उनका ये लिखिएगा, उन्होंने अठारह सौ बासठ ईस्वी में साइंटिफिक सोसाइटी बनाई, ठीक है। उनकी पहले लिखिएगा तालीम तरबियत उनकी अम्मी अजीज़ुन्निसा बेगम के ज़ेर साया में हुई। अठारह सौ बासठ ईस्वी में उन्हें साइंटिफिक सोसाइटी खोली, तहज़ीब अखलाक नाम से एक रिसाला खोला जिसके समाज जिसमें समाजी, तहज़ीबी और अदबी मज़ामीन में मज़ामीन शाये हुए। मतलब उनके बारे में लिख देना है बहुत लंबा चौड़ा कर कर सर सैयद के अदबी खिदमात के बारे में, अदबी खिदमात। दूसरा और लास्ट क्वेश्चन है कि ज़ेर निसाब मज़मून Reya का मरकज़ी ख़याल पेश करें। इस जो Reya है इसका आप लोगों को इस चैप्टर को समझने के बाद आप लोगों का क्या ख्याल आया, आप इस चैप्टर से क्या समझे, यही बताना है आप लोगों को। तो लंबा चौड़ा उर्दू में लिख दीजिएगा, तवील है ना तो तवील लिखना है, लंबा लिखना है, बड़ा सा। तो ये हो गया आप लोगों का चैप्टर नंबर 7 कंप्लीट। फिर हम लोग नेक्स्ट वीडियो में चैप्टर नंबर 8 स्टार्ट करेंगे और उसको भी बहुत अच्छे तरीके से क्लियर कर देंगे, मतलब समझ जाएंगे। ठीक है, इस चैप्टर से रिलेटेड कोई भी कंफ्यूजन हो आप हमें कमेंट कर कर पूछ सकते हैं। वीडियो अच्छा लगा लाइक कीजिए, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए अपने पड़ोसी अपने दोस्तों के पास, और हाँ चैनल को सब्सक्राइब करके रखिए ताकि जो भी मैं वीडियो अपलोड करूँगी आप तक सबसे पहले पहुँचे। तो मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट टॉपिक के साथ, तब तक के लिए जय हिंद और खुदा हाफिज़।